ये बातुनी कववा बनाने के लिए आपको सिर्फ एक चौकन कागस दरकार होगा सबसे पहले एक चौकन कागस का वितर मोड़ कर एक बड़ा तिकौन बनाए फिर इसे दोबारा तै करें और एक छोटा मुसलस बनाए इस छोटे तिकौन को खोले और इसका जो मोड़ है इससे तै करके मुसलस बनाए इस तरह की शक्वी बनेगी इसके निचले कोनों को मोड़ कर एक नाव की तरह बनाए बाद में अंदर की पट्टी को उठा कर बाहर लाए इससे डबल नाव बन जाएगी उपर के तिकौन को नीचे दबा दे और उपर के तिकौन को दो मग दबा तीलचा मोड़े और इससे कवे की उपरी चोँच बनाए अब ठीक इसी तरह नीचे वाली चोँच भी बना दे अब कवे की चोँच लगभग तयार है अब इसके दोनों पंखों को पकड़ कर जैसे ही करीब लाएंगे तो कव्वा अपनी चोंच बंद करेगा इसमें आख लगा दे कव्वा काई काई चिल लाएगा और आप से बाते करेगा और वो एक मचली भी अपनी इस चोंच में दबोच लेगा है न मजी तर किलो ना